अलो गाइस आज हम वीडियो में बताने बाले हैं कि जो आपका वीडियो फोन है तो फोन को आप कैसे रीबूट कर सकते हैं उपडिना बटन के और बिटाउट बटन आप फोन को रीबूट कैसे कर पाएंगे तो आज हम वीडियो में बताने बाले हैं तो वीटियो स्टार्ट भिने से पहले, हमारी चैनल को राइब करें, सबस्क्राइब करें पर सबस्ब्सक्राइब करें, wizard लिंग बाल आइपन बडियों न सब्सक्राइब करें चल लेते हैं तो आप देख सकते हैं को यो फॉन के आइपन आपके फॉन में को जिस तरीके से शुर हुर हैं तो आपको swipe करना, swipe करती है, all icons open हो जाएंगे, फिर आपको settings पे जाना हो, click करती है, आपकी phone की settings अब अपनी आगी, तो without buttons phone को कैसे आप reboot कर सकते हैं, तो simply आपको यहां से जाना हो अपनी phone की shortcut and accessibility settings पे, तो shortcut and accessibility settings को open करना ग्याद आपके पास option आ जाता है accessibility setting तो accessibility settings को भी open कर लेना है open करती shortcut accessibility menu shortcut option आ जाएगा जिसके जरी आप phone shortcut का use कर सकते है और shortcuts का use कर आप phone को reboot कर पाएंगे और भी power button के बिना देख सकते हैं कि जब आप इसको on करते हैं तो यहां पर यह गोईट का option आएगा और shortcut का icon है यहां पर show करेगा जब आप इस पर tap कर देंगे टैप करती है shortcut icon से आपके phone में को जिस तरीके से show करेंगे जहां से आप पावर अफ कर पे जाकर phone को आप reboot कर पाएंगे जब आप इस पर क्लिक कर देंगे तो यह आपका phone है reboot हो जाएगा 1 और फ़ोरी चलो में ऑटकल वह तो इस तरीकसे fight की settings पे जाकर phone को reboot कर सकते हैं बिना power button के और साथ में देख सकते हैं कि जब आप सक search करते हैं तो directly आप settings पे जाकर भी जाकर भी आप phone की settings पे जाकर भी phone को reboot कर पाएंगे देसकते हैं menu shortcuts पे जाकर भी phone को reboot कर सकते हैं phone करते हैं तो shortcut icon आ जाते हैं जिसमें shortcut कर सकते हैं इस option पर क्लिक करते हैं आपको बना फॉर्प बड़क बenne-फॉल कर परeger सबस्क्राइब करें और सब्सक्राइब करें लाइकन दोना हम नबूलें धैंक्यू लीडियो के हम्थजार ट difer यार करें. Thank you.